मोकेश मिल्स सबसे ड्रावनी जगा मोकेश मिल्स जिसे भूतों का बसेरा भी कहा जाता है मोकेश मिल्स को भारत में ही नहीं बलकि पुरे दुनिया में सबसे ड्रावनी जगा कहा जाता है जहां पहले तो कपड़े बनते थे आज वो एक खंडार बना हुआ है जहां रात में तो दूर आदमी दिन में भी जाने से डरते है आखिर क्या राज छुपा हुआ है इस मिल्स में आईए जानते हैं इस वीडियो में मुकेश मिल्स में जब कपड़े बनते थे तभी से भूतिया फिल्म सूटिंग करने के लिए सबसे फेमस जगा में से एक माना जाता था वैसे मुंबई एक ऐसा सहर माना जाता है जो कभी रुपता ही नहीं ऐसे सहर के बारे में कहना मुस्किल लगता है कि यहां भूतों का भी बसे रहा है इन्हीं में से एक जगा है मुकेश मिल्स ये मिल्स लगभग 158 साल पुरानी है कहा जाता है कि इस मिल्स में कई लोगों की आत्माय भाटकती रहती है जिसके कारण इस मिल्स पर कोई आता जाता नहीं है इसी वजे से मुकेश मिल्स को भारत का सबसे ड्रावनी जगा भी कहा जाता है मुकेश मिल्स का निर्मान सन 1862 में हुआ था ये मिल्स लगभग 10 एकरद में फैला हुआ है पहले यहाँ पर बहुत बड़े मात्रा में कपड़े बनते थे फिर एक दिन 1970 में सौट साटकीट होने के कारण मिल्स पुरी तरह से जुलज गया इस मिल्स को फिर दो साल में ठीक किया गया फिर अचानक एक दिन पुरा मिल में आग लग गई और इस आग ने अपने अंदर वहां काम कर रहे हैं कई लोगों को अपने आग के चपट में ले लिया और उन सभी लोगों की मौत हो गई उसके बाद मौकेश मिल्स एक खंड़र में तद्दिर हो गया फिर समय बित्ता रहा समय बितने के साथ साथ इस मिल्स को 1984 में हांटेड मुवी सूट करने के लिए किराय पर लिया गया यहां मिल्स मुंबए में एन ए मार्ग पर इस्तित है और सबसे अजीब एक बात और भी है जहां मुवेश मिल्स बना हुआ है उस इलाके का महाल एकदम सांत और दूर दूर तक कोई दिखाए नहीं देने वाला इलाका है यहां मिल्स भूतिया फिलिम सुटिंग के लिए एक सांदार जगा माना जाता है और अब तक कई भूतिया फिलिम भी बन चुकी है मुवेश मिल्स पर लेकिन आज भी कई फिलिम कार मुवेश मिल्स जाने से डरते हैं इन्हें डर है कि कहीं उसे कोई आत्मा नुक्सान ना पहुचा दे मुवेश मिल्स में सुटिंग करते हुए निर्दसक रेंडशिल डिसिलवा ने बताया मिल्स के अंदर एक चमनी है और उसी चमनी के पास एक पीपल का पेर भी है कहते हैं इस पेर पर भूतो का निवास है मुवेश मिल्स में सुटिंग करते हुए लोगों का ऐसा बहुत बार दावा किया गिया है कि ये भूतिया जगा है इस बारे में कहना मुश्किल है कि दावे में बताये बात कितनी हकीकत है कितनी अफ़ाय है लोगों को यहां भूतों का होने का असास होता है कहा जाता है किसी भूतिया फिलिम की सुटिंग के दोरान लर्की को भूत ने पकड़ लिया और वह लर्की ड्रावनी लगने लगी इतनी ड्रावनी लगने लगे कि फिलिम में जो लर्की दिखाना था उससे ज़्यादा ड्रावनी लगने लगी तो फिलिम की यूनिट वालों ने उसके जब चहरा देखा तो उनके भी रोंटे खड़े हो गये और वो लड़की भूतिया फिलिम्स ते भी ज्यादा ड्रावनी लगने लगी साथ साल पहले आये फिलिम बादलापूर जो कि 2015 में सुटिंग हुआ था वो मुवीज का कुछ सीन्स मुकेश मिल्स में सुटिंग हुआ था सुटिंग के दौरान एक्ट्रेस एमी गोतम लोगों के साथ साथ रहा करती थी क्यूंकि उनको किसी आत्मा का होने का एसास होता था कुछ दिनों बाद फिलिम की टीम में से एक लड़की अजीब और गरीब हरकते करने लगी और उसके बाद बैबाहार में मरदाना सौफाब दिखने लगा उसकी आवाजे पूरुफ जैसी होने लगी और वो जोर से चिलाने लगी और कहने लगी ये घर हमारा है ये जगा भी हमारी है तुम लोग यहां से भाग जाओ इसके बाद लर्की को होस्पिटल में एडमिट कराया गया लेकिन उस लर्की का हालात में कोई सुधार नहीं हुआ और कुछ दिन बाद उस लर्की की मोथ हो गई बॉलिवड के अन्य अभीनेता जैसे बीपासा बासू और इम्रान हासमी के साथ भी कई भूतिया घटनाय घट चुकी है और आज कोई भी बॉलिवड एक्टर्स मोकेश मिल्स में सुटिंग करने से डरते हैं मोकेश मिल्स को देखते ही मन में अचानक डर बैठने लगता है और दिल वहां से दूर भागने का करता है इसी वज़े से मोकेश मिल्स को टॉप मॉस्ट और हॉंटेट प्लेस भी कहा जाता है वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों में सेर करे वीडियो को लाइक करे और चैनल को भी सस्क्राइब करे तब तक दिजिए इजाज़त मिलते हैं अगला इसी तरह का एक घजब का टॉपिक लेकर बैबाई